भारत के ऐसे महान जोतिशाचार जिने हर रहसे पता था, इनकी भविश्यवानिया कभी गलत नहीं हुई भारत के महानतम भूमी ने ऐसे दिव्यरत ने प्रदान किये हैं, जिनकी मनीशा और विरक्षनता ने समस्ते संसार को चौका दिया है आज भी उनकी बुद्धि मत्ता और ज्ञान रहसे का विशे है भारत के इतिहास में कई ऐसे प्रतिभाशारी जोतिशाचारे हैं, जिन्होंने अपनी बुद्धी और ज्ञान से पूरी दुनिया को अच्रज में डाल दिया है आज हम आपको कुछ ऐसे जोतिशाचारे के नाम और उनके बारे में बताएंगे कि जिन्हें ब्रह्मान से लेकर पाता लोग तक की जानकारी थी आरे भट सबसे प्रतम, आरे भट को दुनिया प्रतम गणितग्य के रूप में जानती है जोतिश का इतिहास इनी से जुड़ा हुआ है आरे भट का आरे भट ये तंत्र सबसे प्राचीन जोतिश ग्रंथों में से एक है आरे भट के इस क्रंथ में तारों और सूरी की इस्तिर्ता और प्रत्वी के गूमने का वर्णन है आरे भट्ट ही ऐसे प्रतम गणित्त के जोतिर विध हैं जिनका ग्रंथ एवं विवरन प्राप्त होता है जोतिश का करमबद इतिहास इनके समय से ही मिलता है इनका गणित जोतिश से संबंध आरे भटी तंत्र प्राप्त है यह उपलब्द जोतिश गंतों में सबसे प्राचीन है इसमें दश गीतिका, गनित, कालक्रिया तथा गोल नाम वाले चार पाथ हैं इसमें सूर्य और तारों के स्थिर होने तथा प्रत्वी के घूमने के कारण दिन और रात होने का वर्णन है इनके निवास इस्थान के विशय में विद्वानों में मतैक के नहीं है कुछ लोग दक्षिन देश के कुसुमपूर को इनका इस्थान बताते हैं तता कुछ लोग अश्मकपूर बताते हैं इनका समय 397 शकाप्त बताया गया है गनित जोतिश के विशे में आरिभट के सिधांत अत्यनत्य मानने हैं इन्होंने सूर्य और चंद ग्रहन के वैज्ञानिक कार्णों की व्याख्या की है और वर्ग, वर्गमूल, घन, घनमूल, आधी गनिती विदियों का महत्वपून वि वेचन किया है दूसरे है वाराह महिर जोतिशास को सिधांत, सहिता और होरा की सपष्ट रूप से व्याख्या करने वाले वाराह महिर को पहले ही आचारे थे वाराह महिर को भारती जोतिश का मारतंड कहा जाता है जोतिशास्त, सहिता और सिधांत को वाराह महिर ने और भी अधिक व्यवस्थित कर उसे वैग्ञानिक रूप प्रदान किया है। भगवान सूरी के क्रपा प्र वारा मिहर ही पहले आचारे हैं, जिन्होंने जोतिशास्त को सिधान, सहिता तथा होडा के रूप में इस्पश्ट रूप से व्याख्याईत किया है। इन्होंने तीनों सकंदों के निरूपन के लिए तीनों सकंदों से संबद अलग-अलग गन्तों की रचना की, सिद्धान्त, गनित, सकंद में इनका प्रसिद्ध रचना है, पंच सिद्धान्तिका, सहिता सकंद में ब्रहत सहिता, तता होरा सकंद में ब्रहत जातक, मुख्य र रहने वाले थे इसलिए ये अवंतिका चारे भी कहलाते हैं इनके पिता आदित्य दास थे उनसे इन्होंने संपून जो तिर्ज्ञान प्राप्त किया जैसे ग्रहों में सूर्य की स्थिती है वैसे ही देवग्यों में वाराह मेर का इस्थान है वे सूर्य सुरूप हैं इनकी रचना शैली, संशिक्तता, सरलता, स्पष्टता, गुरार्थ वक्तरता और पांडित्य आदी गुनों से परिपून है इन्होंने तेरा गंतों की रचनाएं की हैं इनका ब्रहत जातक ग्रंथ, फलित शास्त्र का सर्वाधिक प्रौड तथा प्रामानिक ग्रंथ है इस पर भट्टोत पली आदी अनेक महत्वपून्टी काएं हैं, आचारे वारा हमें ने इस विज्ञान को अपनी प्रतिभाद्वारा बहुत विलक्षनता प्रदान की ये भारती जोतिशास के मार्तंड कही जाते हैं यद्यपी आचारे के समय तक नारज सहिता आदी में जोतिशास सहिता होरा तथा सिध्धान इन तीन भागों में विभक्त हो चुका था तथा पी आचारे ने उन्हें और भी विवस्थित कर उसे वैग्यानिक स्रूप स्रूप प्रदान किया जोतिश के सकंध स्थान से संबध इनके पंच सिध्धानति का नामग्रंत की या विशिष्टा है कि इसमें उन्होंने अपना कोई सिध्धानत न देकर अपने समय तक के पूर्ववर्थी पांच आचारियों पितामा, वशिष्ट, रोमश, पॉलिश तथा सूर्य के सिध्धानतों का संकलन कर महत्वपून कारिकिया इनकी ब्रहत सहिता स्कंध का सबसे प्रौर तथा मानने ग्रंत है इसमें 106 अध्याएं हैं, इस पर भटोत पल कीटी का बड़ी प्रसिद्ध है फलिश जोतिश का ब्रहत जातक को देवेग्यों को कंट हार ही है इसमें 28 अध्याएं हैं, इसमें स्वल्प में ही फलिश जोतिश के सभी पक्षों का प्रामानिक पर्णन है इसमें पूर्व प्रच्रित पाराशरी विशुनतरी दशा को न मानकर नवीन दिशा निरूपन दिया हुआ है इस ग्रंत का नश्ट जात का ध्याएं बड़े ही महत्व का है नमबर 3 प्रत्वियश आचारे वारा मेह के पुत्र प्रत्वियश भी भारत के महान जोतिशा चार्यों में से एक है इन्होंने विरचित शट पंचाशिका के फलिश जोतिश की रचना की इस ग्रंत में साथ अध्याएं है नमबर 4 कल्यान वर्मा इनका समय शकाप्त 500 के लगभग है इनकी लिखी सारावली होरा शास्तर का प्रमुग ग्रंत है इनहें गुर्जर देश गुजरात का बताया गया है सारावली फलादेश अत्यन प्रामानिक माना जाता है इसमें 42 सध्याई हैं कहा जाता है कि इन्हें सरस्वती का वर्दान प्राप्त था भटोदपल ने व्रहजातक की टीका में सारावली के कई श्लोक उधरत किये हैं नमबर पांच लल्लाचारे लल्लाचारे जोतिश के सिध्धान्त सकंद के संबध शिष्य धी व्रत्थी तंत्र ग्रंत अत्यन प्रसिद्ध हैं इनके समय के विशय में मद्भीद हैं किन्तु कुछ आचारेों का कहना है कि ये 500 शकाप्त के आसपास विद्यमान थे इन्हें दाक्षिनात्य प्रताया गया है इन्होंने रत्नकोश तथा जातक सार नामग्रंतों का भी प्रणयन किया लल्लाचारे गणित जातक और सहिता इन तीनों सकंदों में पून प्रवीन थे शिश्य धी व्रद्धितंत्र में प्रधान रूप से गणिता ध्याय और गोला ध्याय ये दो प्रक्रण है गणिता ध्याय में अनेक अधिकार है भासकराचारे जी इनके घ्यान से विशेश प्रभावित थे नमबर छे भासकाचारे प्रथम इनका समय 530 शकाप्त के आसपास का माना गया है इनके महा भासकरी तता लगू भासकरी ये दो ग्रंथ हैं आरे भटी का भी इन्होंने व्याख्या किया था ये लीला वती के लेखक प्रसित भासकाचारे से भिन है नमबर साथ ब्रह्मगुप्त महानगणितग्य आचारे ब्रह्मगुप्त ब्रह्मसिधान का विस्तार करने वाले हैं इनका समय 520 शकाप्त है प्रसित भासकाचारे ने इन्हें गनदी चक्र चूड़ा मणी कहा है इन्होंने ब्रामस फुट सिध्धान्त तता खंडखाद्य नामक करन ग्रंद का निर्मान किया ये विश्णू के पुत्र हैं ये गुर्जब प्रांत के भिन्नमाल ग्राम के निवासी थे इन्होंने गनित के शेत्र में महान सिध्धान्तों की रशना की और नवीन मत भी स्थापित किये यह कहा जाता है कि ये तीन ही सिध्धान गनित की पद्धतियां हैं एक आरे, दूसरा सौरे तथा तीसरा ब्राम और इनके क्रमशा तीन ही आचारे हुए हैं आरे भड, वारामहे तथा ब्रह्मगुप्त ये वेद विद्ध्या में अत्यंत निपुन और असाधारन विद्ध्वान थे इन्होंने बीज गनित के कई मियमों का अविश्कार किया इसलिए ये गनित के प्रवरत तक कहे के हैं अलबरुनी ने इनके गनित ग्यान की बहुत प्रशंसा की है ये आरे भड से उपकरत भी थे किन्तों खंडखात्य में इनके अनेक मतों का प्रवल विरोध भी इन्होंने किया है श्री धराचारे बीज गनित के जोतिर विदों में श्री धराचारे का स्थान अन्यतम है इनके त्री शतिका पाटी गनेद, बीज गनेद, जातक पद्धती तता रत्नमाला आदी प्रसिद्ध ग्रंत है परवर्ती भासकाचारे आदी इनके सिद्धानतों से बहुत उपकर हैं वित्तेश्वर करण सा नामक इनका ग्रंत बहुत प्रसित है यह ग्रंत आरिबट के सिद्धानतों का अनुगमन करता है नमबर दस मुझाल मद्याधिकार स्पष्टाधिकार आदी आठ प्रक्रणों में विभक्त लगु मानस करण ग्रंत के रचाईता मुझाल का जोति इस जगत में महान आतर है यह भारत द्वाज गोत्रिये थे अयनां श्री निरूपन में इनका विशेष्ट योगदान रहा है प्रतिपात विशे गणित होने पर भी इस ग्रंत की शैली बड़ी रोचक तता सुगम है भारत के इन महान जोतिशियों और जोतिविदों ने हि इन्दू जोतिश को एक नई दिशा प्रदान की है इनके कारण ही आज जोतिश का इतना विकास हो पाया है दोस्तों आपको यह जानकरी पसंद आई हो तो क्रप्या लाइक करें और सब्सक्राइब भी करें धन्यवाद आपका दिन शुब हो